मैं नहीं डरता भाई साहब, कितनी भी हॉरर फिल्म हो, कितनी भी डरावनी हो, भूतही हो, कितने भी बड़े बड़े राक्षस हों उसमें, कितने भी बड़े बड़े भूत हों, मैं नहीं डरता। घर पे जब देखता हूँ तो बेड के नीचे छिप जाता हूँ, और जब पिक्चर हॉल में देखता हूँ बड़ी वाली स्क्रीन में, तो डरावना सीन आने पर मैं हंसने लगता हूँ डर को काबू करने के लिए। लेकिन जब पिक्चर हॉरर कॉमेडी जॉनर की हो तब क्या किया जाए, क्योंकि उसमें तो हंसी आनी ही है, डर लगना ही है। तो stree 2 बनाने वालों ने फिर से वही कमाल किया है। बहुत सारी चॉइस थी मेरे पास देखने की, 15 अगस्त को इतनी सारी फिल्में रिलीज़ हो रही हैं, लेकिन मुझे stree 2 में खास दिलचस्पी थी क्योंकि कॉमेडी हॉरर, हॉरर कॉमेडी मेरा फेवरेट जॉनर भी है इस, इस टाइम का, और उसमें पूरा पैसा वसूल होता है। जो भी चीज़ें हमको सिनेमा में दिखनी चाहिए वो उसमें मज़ा आता है देखने में। एक्शन वैक्शन में मेरा कुछ खास दिलचस्पी है नहीं, क्योंकि वो बहुत सिर के ऊपर से जाने वाली चीज़, फालतू की चीज़ें रहती उसमें, और बाकी कोई ऐसी धमाकेदार पिक्चर थी नहीं जो stree 2 की टक्कर ले सके। एक चीज़ और बताना चाहेंगे कि अगर stree 2 देखने जा रहे हो तो उसके पहले stree जो पहली वाली आई थी, और ये अमर कौशिक की सारी फिल्में, stree, भेड़िया, ये सारी देख के जाओगे, इनके रेफरेंसेस उसमें मिलेंगे, तो मज़ा आता है वो सब देखने के बाद भी कि यादें ताज़ा हो गई। और इसकी कहानी की शुरुआत जो होती है वो वहीं से होती है जहाँ से stree 1 ख़त्म हुई थी, जब वो stree चली जाती है ना चंदेरी गांव छोड़ के। हॉरर से ज़्यादा मुझे इसमें कॉमेडी देख के मज़ा आया। क्या लिखावट है भाई साहब फिल्म की, मज़ा ही आ गया। स्क्रीन प्ले और डायलॉग्स एक से एक बढ़िया पंचेस, और चारों लौंडों ने इतनी धमाकेदार एक्टिंग की है इसमें।
इसको अभी का अभी आईएएस घोषित कर दो।
थैंक यू रुद्रा भैया।
चार लोगों का ग्रुप है एवेंजर्स का, जो दुनिया बचाने के लिए निकले हैं। उनकी दुनिया है चंदेरी गांव, और ये चार लड़के हैं Rajkummar Rao, अपार शक्ति खुराना, अभिषेक बनर्जी और इनके गुरुजी Pankaj Tripathi. Shraddha Kapoor का रोल तो है इसमें, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं है, थोड़ा सा है। तो उनको देखने के लालच में मुझे लगता है कोई जा भी नहीं रहा होगा। सब लोग ज़्यादातर कहानी और हॉरर देखने के लिए ही जा रहे होंगे, वो उसमें भरपूर, भरपूर मज़ा मिलता है। लेकिन लास्ट में जाके क्लाइमैक्स में ऐसा लगता है कि ये हॉरर नहीं रह गई, इसमें भूत से ज़्यादा मॉन्स्टर्स आ गए हैं, स्ट्रेंजर थिंग्स का ये फील देने लगती है। तो वो भी एक अच्छा प्रयोग है, लेकिन पर्सनली मुझे हॉरर फिल्मों में अगर डर लगता है किसी चीज़ को, ज़्यादा एक्साइटमेंट होता है, तो उन चीज़ों से जिसमें कुछ दिखाया ही नहीं जाए, मतलब सिर्फ महसूस कराया जाए कि आगे क्या होने वाला है, वो वाला हॉरर मुझे ज़्यादा पसंद है पर्सनली। और बाकी ऐसे सीन्स में देखने का जो सिनेमा में है उसमें ये सब देखने का मज़ा तो आता ही है। बड़े बड़े मॉन्स्टर, धूम धड़ाका और कैसे उसको वीएफएक्स से बनाया गया होगा, ये सब देखने में पैसा वसूल तो होता ही है। इसमें जो भूत है सरकटा, उसको सिर्फ अपने चेहरे से डराना है लोगों को, बड़ा बड़ा सा मुँह फैला के, गंदी गंदी सी आवाज़ें निकाल के, और उसके पास हाथ पैर तो है नहीं ज़्यादा दबोचने के लिए।
लेकिन वो सब कमी कैसे पूरी होती है ये मैं नहीं बताऊंगा, नहीं तो स्पॉइलर हो जाएगा, फिर फिल्म देखने का मज़ा ही क्या रह जाएगा। आप लोग जाइए, देखिए, एंजॉय कीजिए। और इसमें वैसे गंदे सीन्स तो हैं नहीं, डरावने सीन्स ज़रूर हैं, इसलिए छोटे छोटे बच्चों को साथ मत ले जाना। गाने वाने फिल्म में एवरेज हैं और कहानी के बीच में गाने आ जाते हैं तो मेरा मज़ा ख़राब हो जाता है। ये भी पर्सनली मेरा ही ओपिनियन है। अगर फिल्म एक पेस में चलती रहती तो ज़्यादा अच्छा लगता है, और वो हॉल में चल रही होती है, रिमोट नहीं होता हमारे हाथ में कि उसको आगे बढ़ा सकें। बाकी मज़ेदार है, हॉरर कॉमेडी में जिसका इंटरेस्ट है उसको पसंद आएगी। बाकी का जो भी कचरा चल रहा है वो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद नहीं, इसलिए मैं देखने भी नहीं गया। आप बताइए कौन सी पिक्चर देखने जा रहे हो? मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लो। अभी चलते हैं, लौट के मिलते हैं। नमस्ते।